रेखा और डिम्पल यादों की एक तस्वीर इंदिनों चर्चा में क्यों है क्या रेखा उत्तर प्रदेश में चुनाव प्रचार करने आ रही है क्या डिम्पल यादों ने रेखा को चुनाव प्रचार के लिए तैयार कर लिया है या रेखा को समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश विधान सभा चुनाव में उतारना चाहती आखिर बात क्या हुई है? क्या बात बनी है? इस तस्वीर के एक एक फ्रेम को गौर से देखिए रेखा का हाथ पकड़े हुए डिमपल यादो मुस्कुरा रही है रेखा के हाथों में एक परची है रेखा की आखों पर महना चश्मा है रेखा और डिमपल यादो दोनों क्यामरी की तरफ देख रहे हैं जैसे फोटो किचवा रहे हैं बॉलिवट की सुपर कुइन रेखा की जिंदगी यूँ तो कई रहस्यों से भरी है लेकिन उत्तर प्रोदेश चुनाव से कुछी महीने पहले रेखा और डिमपल यादो की ये तस्वीर अचानक में फ्रेम में क्यों आ चुकी है रेखा का वैसे सियासत से भी पुराना कनेक्शन रहा है इसलें तस्वीरों पर लोग कयास लगा रहे है रेखा और डिमपल यादो दोनो संसत के सदस से रह चुके है रेखा को साल 2012 में संसत में राजिस्भा के सदस्य के तौर पर मनोनित किया गया था 2012 में रेखा और सचिन दिंदुलकर दोनों को ततकालीन राश्रोपती प्रणाव मुखर जी ने राजसभा के लिए मनोनित किया हालांकि डाइरेक्ट रेखा का कोई भी समाजवादी पार्टी से कनेक्शन नहीं रहा है जया बच्चन समाजवादी पार्टी से राजसभा सांसती और पूरा हिंदुस्तान जानता है कि जया बच्चन और रेखा के बीच कैसे रिष्टे हैं और क्यों लेकिन फिलहाल इस तस्वीर को देखने के बाद जहर में बस यही सवाल उठ रहा है कि क्या रेखा ने अपना इरादा बदल दिया है क्या हाल में ऐसी कोई मुलाकात हुई है डिमपल यादों के साथ जिसमें रेखा और डिमपल यादों एक साथ दिखी हूँ और रेखा ने समाजवादी पार्टी के साथ जाने पर हामी भरती हूँ हमें इस तस्वीर के बारे में सच्चाई का पता लगाना था इसमें जधा वक्त नहीं लगा क्योंकि आजकल मुलाकात के हर जानकारी ट्विटर पर समाजवादी पार्टी जरूर साजा करती है हमें पता चला कि ये तस्वीर आज से चार साल पुरानी यानी 2017 किये जब देश में उपर आस्ट्रोपती का चुनाव हो रहा था इसी दोरान रेखा और डिंपल यादों की मुलाखात हुई डिंपल यादों ने पहले रेखा का हाथ जोड़ कर अभिवादन किया रेखा ने ड तरह वे नम्र हमेशा की तरह सुन्दर एक यादकार मुलाखात रेखा जे के साथ यानी अभी रेखा ना तो समझवादी पार्टी में शामिल हुई है और नहीं उनका ऐसा कोई रादा आए